दोस्तों आपने हमारे चैनल पर फैक्टरे में पेन, पेंसील और इरेजर बनते तो देखी लिया था अब जो चीज बजी थी वो है ये आपने अपने बच्वन में ड्राइंग तो बनाई होगी और आपके ड्राइंग बनाने की सुरुवात वैक्स क्रेयों से ही हुई होगी बच्चों को ड्राइंग की सुरुवात वैक्स कलर से ही की जाती है आपने इसका इस्तिमाल भी बहुत किया होगा लेकिन साथ आपको पता नहीं होगा कि आखिर फैक्ट्रियों में ये रंग भी रंगे wax crayons बनते कैसे हैं तो चलिए जानते हैं आपके बच्पन को रंगीन बनाने वाले wax color कैसे बनते हैं तो wax colors का जो main ingredients है वो है paraffin mom जिसे की crude oil या petroleum से extract करके प्राप्त किया जाता है और इन crude oils को जमीन के कई 100 मीटर अंदर या समुद्र के अंदर से प्राप्त किया जाता है paraffin mom सस्ते होते हैं और ये आसानी से पिखल भी जाते हैं इसलिए paraffin mom color ingredients में यूज होता है तो सबसे पहले एक container में wax को 62 degree Celsius temperature पर पिखला लिया जाता है पिखलने के बाद इसमें laxis powder को डाल देते हैं इसके कारण color मजबूत बन जाता है और फिर उसमें synthetic chemicals को डाला जाता है और फिर उसमें fatty acid को भी add कर देते हैं और अंद में जिस color का crayons बनाना होता है उस color pigment को डाल दिया जाता है और इसे 45 मिनट तक अच्छी तरह से mix करा जाता है तो अब colors की feeling तयार हो चुकी है अब इसको इस rotary machine में डाल दिया जाता है और colors को stick का shape देने के लिए crayons shape molds में इनको inject कर दिया जाता है इस mold को ठंडे पानी में रखा जाता है जिससे wax color एक मिनट में ही जम जाते है अब एक extractor blade इसके उपर जमे हुए wax को हटा देता है और फिर इसे दोबारा use होने के लिए रख दिया जाता है ये factory लगबग हर गंटे 30,000 से भी जादा wax crayons बनाती है और ये machine लगातार काम करती रहती है यहाँ ये machine इन colors को mold से बाहर निकाल देते है अब यहाँ आगे labeling के लिए चली जाती है जहाँ ये machine एक एक करके हर colors के उपर glue की मदद से company का label रख देती है और आगे कुछ इस तरह ये machine colors के उपर इन sticker को लपेट देती है इसी तरह करके अलग-अलग colors के crayons को तयार कर दिया जाता है अब इनकी packing करी जाएगी यहाँ पर अलग-अलग colors के hoppers में wax crayon को रखा जाता है और ये machine हर packets के लिए सभी color के crayons को चुनकर आगे ले जाती है और उन्हें डबों में pack कर दिया जाता है और खुज ऐसे wax crayon तयार हो जाता है दोस्तों हमें comment में जरू बताइएगा आपका favorite color कौन सा है और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like जरूर कर दे और ऐसे ही manufacturing वीडियो को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को subscribe करके बैल आइकन पर जरूर प्रेस करें अब आपके स्क्रीन पर दो वीडियो और दिख रहे होगी दोनों वीडियो बहुत अच्छी है वीडियो पर क्लिक करके वीडियो को जरूर देख लें